आपने क्रोम ब्राउज़र के अंदर एक एड ब्लॉकिंग का एक एक्सटेंशन डाला हुआ है और उसके बाद आप जो है किसी भी एक न्यूज़ वेबसाइट के ऊपर जाते हैं, फॉर एग्जांपल के लिए हिंदुस्तान टाइम्स, यहाँ पे आप स्क्रॉल करते हैं और किसी भी एक न्यूज़ के ऊपर क्लिक करते हैं और जैसे आप उसको क्लिक करते हैं और स्क्रॉल करते हुए थोड़ा सा नीचे चलते हैं, तभी आपके पास नीचे एक नोटिफिकेशन आ जाता है कि आप ad blocker यूज़ कर रहे हैं और आप इसको कंटिन्यू रीड नहीं कर सकते। यही सेम इसी तरह का आपको एड ब्लॉकिंग के जो मैसेजेस हैं वो डिफरेंट न्यूज़ वेबसाइट्स के ऊपर या आर्टिकल वेबसाइट के ऊपर देखे होंगे, लेकिन जल्द ही इस तरह का एड ब्लॉकिंग का जो एक पॉपअप है वो आपको दिखने वाला है youtube के ऊपर। YouTube जो है अपनी पॉलिसीज़ को लेके काफ़ी स्ट्रिक्ट रहता है और उनका मानना यह है कि अब आप जो है ad blocker का यूज़ नहीं कर पाएंगे youtube के ऊपर एड्स वगैरह ना देखने के लिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको तकरीबन जो है तीन बार के लिए एक पॉपअप आएगा कि आपको जो है या तो ad blocker को जो है डिसेबल कर दीजिए या फिर आप हमारा youtube प्रीमियम ले लीजिए। अदरवाइज़ अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको जो है टेम्परेरली डिसेबल कर दिया जाएगा, आप जो है youtube के ऊपर वीडियोस वगैरह नहीं देख पाएंगे। और YouTube ऐसा करना चाहता है, उसका सबसे एक इम्पोर्टेंट रीज़न यह है कि YouTube यूज़र्स को जो है फ्री में कंटेंट अवेलेबल करवाता आ रहा है और वो चाहता है कि फ्यूचर के अंदर भी ऐसा हो, लेकिन उसके लिए यूज़र को सिर्फ एक ऐड देखनी होगी। ऐड देखने का एक सिंपल सा रीज़न ये है कि जो भी कंटेंट क्रिएटर आपके लिए कंटेंट बनाते हैं उनकी जो कमाई है या बोल सकते हैं जो आजीविका है वो उन एड्स के ऊपर जो मिलने वाला पैसा है उसका कुछ परसेंटेज जो है कंटेंट क्रिएटर को मिलता है और उसी से जो है youtube भी कमाता है। YouTube के अपने बहुत सारे एक्सपेंस होते हैं, जिस उनके एम्प्लॉयज़ की सैलरी है, उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनके जो क्लाउड्स के सिस्टम हैं, उन सब का खर्चा इन्हीं से निकलता है। तो ऐसे में YouTube आपसे चाहता है या तो आप उनकी एड्स देखिए या फिर आप जो है इनका youtube प्रीमियम का जो सब्सक्रिप्शन है वो ले सकते हैं। अभी तक देखिए बहुत सारे ऐसे लोग थे जो इन ad blocker का यूज़ करके सिर्फ youtube के लिए नहीं, कोई भी लाइक आर्टिकल्स की वेबसाइट है या फिर जो है न्यूज़ वगैरह की वेबसाइट है, वहाँ पे आर्टिकल्स वगैरह जो है या न्यूज़ वगैरह ईजिली पढ़ पा रहे थे। लेकिन अब बहुत सारी वेबसाइट्स ने जो है इस तरह के पॉपअप दिखाना स्टार्ट कर दिए हैं और साथ ही में अब आप उनका कंटेंट चेक नहीं कर सकते। अब चलिए बात करते हैं कि इसका क्या सॉल्यूशन है। तो देखिए अभी youtube ने जो है बीटा वर्जन के तौर पे ही इस तरह का जो है स्टार्ट किया है, यानी कुछ देशों में और सिर्फ कुछ यूजर्स को ही इस तरह के जो पॉपअप्स हैं वो आ रहे हैं। जब हर किसी को एक्चुअली इस तरह के पॉपअप आना स्टार्ट हो जाएंगे तो हो सकता है कि कोई डेवलपर या कोई एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल कंपनी इस तरह के कोई सॉल्यूशन लेके आए। तो अभी एक्चुअली इसके बारे में कहना जो है थोड़ा सा इम्पॉसिबल सा है कि क्या इसका कुछ सॉल्यूशन निकल के आएगा या नहीं। तो आपको वेट करना होगा जब तक कि ये पूरी तरह इम्प्लीमेंट नहीं हो जाता। हो सकता है इसका कोई सॉल्यूशन निकल के आए। आपको youtube की ये पॉलिसी कैसे लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और साथ ही में अगर आपके कोई और सजेशन है वीडियो के रिगार्डिंग तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।